नमस्ते and welcome to catch live with Pumi आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना morning self care routine by keeping my weight loss routine in mind और friends अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe करिए और notification bell को press करिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो का notification मिलता रहे तो चलिए friends, let's get started सबसे पहली चीज जो morning मैं करती हूँ वो है मेरी thyroid की गोली और उसके बाद मैं लेती हूँ गुनगुने पानी में नीबू और शहद इससे शुरुवात होती है मेरे दिन की उसके बाद skincare करने के लिए मैं आती हूँ बात्रूम में और किसी non-chemical वाले face wash से अपने face को दोने के बाद में लगाती हूँ कामा का नलपमरादी oil इसके उपर एक separate video मैंने already share किया हुआ है उसे जरूर चेक करिएगा ये बहुत ही अच्छा oil है इसकिन के color को fair करता है जाईयों को, pigmentation को रोगता है और काफी फाइदे मंद है इसके साथ अगर पहले मैं इससे पहले जो use करती थी वो था ये बादाम, रोगन और vitamin E का capsule vitamin E के A capsule को तोड़िये और उसमें मिलाईये बादाम, रोगन और face पे लगाईये मैं इन दोनों में से या तो बादाम, रोगन या नलपमरादी oil में से किसी ना किसी एक चीत का use daily level पे करती हूँ नलपमरादी oil की कुछ drops लीजी और face पे अच्छे से massage कर लीजे येलो कलर का होता है, थोड़ा stain लग जाते हैं इससे तो ध्यान से करिए इसके बाद मैं आ गई देखे किचन में क्योंकि बनानी है गर्मा गरम चाय और चाय बनाते साथ साथ मैं करूंगी अपने detox water की तयारी family में सब पीते हैं detox water detox water की recipes मैंने share करी हुई है आज बना रही हूँ green tea का और save का apple का मैं बना रही हूँ detox water detox water को बनाने के बाद मुझे अपनी चाय की तयारी करनी है तो अब चाय बन गई मेरी और चाय बनने के बाद मैं बैठूंगी बाहर और मजे लूँगी अपने plants के और outdoor चलने वाली बहुत अच्छी अच्छी हवा के तो यह है मेरी पसंदीदा जगह जहां मैं नॉर्मली बैठती हूँ daily चाय पीते वक्त अपने plants को देखते रहना थोड़ी बहुत गपशप कर लेना morning के time पे cool और शान्त मैं स्टाइम रहती हूँ जिससे मुझे और भी ज्यादा energy मिलती है अब करती हूँ aerobics की तयारी यानि अपनी exercise की तयारी और exercise मैं जब करती हूँ तो एक बड़ी जगह चाहिए ताकि हाथ पर अच्छे से चलें तो यह जगह है मेरा utility area थोड़ा सा ignore करिएगा light यहां कम है morning मैं करती हूँ यहां पर अ exercise करना morning में मेरे लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है और वैसे भी जितना खाना जरूरी है मेरे लिए उतनी ही weight loss के लिए exercise का करना जरूरी है exercise से थोड़ा सा मज़ा आता है आप ना stress भूल जाते हो music चलता है music के सास्थ थोड़ा सा पूथते फानते हो तो आपको मज़ा आता हलका सा हम feel करते हैं और वैसे भी थोड़ा सा हम stress free हो जाते हैं जब हम exercise कर लेते हैं और exercise करने के बाद देखिए यह है मेरा health corner जो अब थोड़ा और भी ज्यादा healthy हो गया है क्योंकि इसमें है अब oziva protein and herbs जो पहला protein है जो especially females के लिए है women के लिए है इसमें जो protein है वो है जैसे flex seed हैं तुलसी है और green tea के extracts है जो मेरा favorite है इसमें वो मैं आपको बताती हूँ जो मेरी favorite point है वो यह है यह metabolism को boost करता है जिससे कि जब आप weight को reduce करते हैं तो आपको मदद मिलती है वैसे भी thyroid है मुझे और thyroid की वजह से थोड़ा सा hormonal imbalance रहता है और उससे यह oziva की low carb diet और इसे लेने से मैंने थोड़ा सा अपने stamina में भी improvement महसूस किया actually मैं एक weight loss program को follow कर रही हूँ और last month मैंने करीब 3 kg weight reduce किया है और इस drink को मैं पिछले 10 दिन से ले रही हूँ और मुझे मतलब कभी भी कोई low energy की problem या skin और hair की कोई problem महसूस नहीं हुई और पहले भी जब मैंने extra protein लेके ही recover किया था कभी आपके साथ share करूंगी तो ये वैसे भी इसमें claim है कि ये hair growth को promote करता है और skin texture को improve करता है और वैसे जो और भी इसके positives हैं जैसे ये soya free भी है gluten free है इसमें कोई added sugar या added preservative नहीं है और इसमे class A whey protein है जिसमें 28 vitamins और minerals हैं जो हमें normally अपने daily के खाने से न पानी के साथ ले सकते हैं या दूद के साथ ले सकते हैं मैं दोनों ही तरीकों से इसको लेती रहती हूं अगर आप workout करते हैं तो इसका एक scoop full लीजिए otherwise आप इसके half scoop का ही use करिए अच्छी तरीके से इसे घोलिए थोड़ा सा आप आपको घोलना पड़ेगा अच्छी तरीक करने के लिए तो कुछ खोना पड़ता है तो मुझे तो वेट अपना कम करना है तो मैं तो सब कुछ करने को तयार हूँ बस बस मेरा वेट और थोड़ा सा कम हो जाए शेयर करूँगी बहुत ही जल्दी अब देखिए इसे पीने के बाद थोड़ा सा अब करना है मुझे सफाई क्योंकि ये है मेरा सफाई का टाइम आपके साथ अल्लेडी शेयर कर चुकी हूँ अपना डेली क्लीनिंग का वीडियो देखिएगा जरूर और अपना ध्यान रखें अगर आप अपना ध्यान रखेंगे हम अपनी सेल्फ केयर करेंगे तब ही तो हम अपने बच्चों की और फैमिली की केयर कर पाएंगे जो हमारी सबसे बड़ी प्रियारिटी और जिम्मेदारी है तो अपना ध्यान रखना सबसे दादा जरूरी है, ये कोई selfish या स्वार्थी सोच नहीं है, क्योंकि अगर हम अपने आपको सही रखेंगे, तभी हम अपनी family को fit और healthy रख सकते हैं, तो कुछ शुरुआत अपने लिए करिए जल्दी, और वैसे भी जब मैं ये काम करती रहती ह हूँ, तो थोड़ा सा, कभी भी जैसे low feel होता है, तो मैं अपना, या प्यास लगती है, तो मैं अपना detox water ही पीती रहती हूँ, बीच-बीच मैं relax करती रहती हूँ, कभी-कभी face pack भी लगा लेती हूँ, साथ में ये सब काम करते-करते, और जब ये काम थोड़ा सा खतम हो ज और boil करने के बाद मैंने लिया घर का बना हुआ मक्षन, और उसमें डाली मैंने एक प्यास कटी हूई, थोड़ा सा प्यास को भूना और फिर उसमें मैंने डाल दिया टमाटर और हरी मिर्च, और इनको भी थोड़ा सा मैंने अच्छी तरीके से भून लिया, और भूनने के जो भी आपके पास हो और फिर डाल दिया इसमें मैंने शहर इतनी चीज़ें एड करने के बाद तयार हो गई मेरी एक स्मूदी और ये मैंने आज अपने हस्बन के लिए भी एपल की स्मूदी बनाई है फिर मैं आगई बात्रूम में अब नहाना है तो नहाने के लिए मैं यूज करती हूँ अपना खुद का एक फेस वाश या कहलीजे फेस पैक जो की फेस वाश की तरह से बिहेव करता है इसको बनाने के लिए मैं लेती हूँ एक चम्मच बेसन और उसमें मिलाती हूँ ए आदा चम्मच के करीब शहद और आप्शनल है कि आप इसमें थोड़ा सा मिला ले ये ऐलोवेरा जेल इन सब को मिक्स करके लगा लिजे फेस पे और छोड़ दीजे 5-7 मिनट के लिए मैं इसे यूज करती हूँ शहद को क्योंकि मेरी स्किन बहुत ज़्यदा ड्राई है और शहद मेरी स्किन को बहुत अच्छे से मौशराइज करता है 5-7 मिनट बाद थोड़ी अच्छे से मालिश कर लिजे फेस की और उसके बाद फेस को वाश कर लिजे अब मैं चली गई नहाने और नहाने के बाद मुझे करना है अपना ब्रेकफास्ट तो ये हुआ एक छोट आसा मेरा रूटीन जो मैं हेल्थ के लिए फॉलो करती हूँ पसंद आए तो फ्रेंट्स लाइक जरूर करिएगा आप लोग लाइक करना भूल जाते हो और कॉमेंट जरूर करिएगा फिर मिलते हैं एक नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ ओके फ्रेंट्स थेंक यू एंड बाब बाई